बहुत साल पहले एक गांव में दो बेस्ट फ्रेंड्स भोला और प्रकाश रहते थे। भोला और प्रकाश बहुत एम्बिशियस थे। ये काफी बड़े सपने देखते थे। इनको बड़े खेत, बड़े घर सब चाहिए थे। All they needed was one opportunity. बस अपॉर्चुनिटी की कमी थी। और एक दिन उनके सामने ऐसे ही अपॉर्चुनिटी आ गई। गांव में जो तालाब था वो सूख चुका था। अब गांव के एल्डर्स ढूंढ रहे थे कि कोई आए और ये बाल्टियां भर के बस वापस ले आए ताकि हम गांव के वाटर रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकें। लकीली उसके लिए चुना गया भोला और प्रकाश को। अब भोला और प्रकाश सोच रहे थे कि यार ये तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, और उसके लिए उनको पैसे दिए जा रहे थे। जितनी बाल्टियां आप लाओगे हर बाल्टी के लिए मैं आपको 10 से 20 रुपए देने वाला हूं। तो ये लोग बहुत खुश, यार 10 से 20 रुपए ये तो बहुत सारा पैसा है, बहुत खुश हो गए ये लोग। तो ये लोग क्या किए, गए पहले दिन 5 से 10 बाल्टी भर के ले आए, बहुत पैसा कमाया उन्होंने और काफी खुश थे। भोला तो खैर बहुत ज्यादा खुश था, वो सोचा था कि यार इतना सारा पैसा है, मैं तो मजा आ गया यार, 100 रुपए कमा लिए उनके, बहुत मजा आया। लेकिन जो प्रकाश था ना, उसको तो मजा नहीं आया। उसको हाथ में दिखा, हाथ छाले पड़ चुके थे, ये क्या हो रहा है यार, मजा नहीं आ रहा, छाले पड़ रहे हैं, कमर थोड़ा सा दुख रहा है, मजा नहीं आया। तो उसने बोला, यार भोला ये कैसे चलेगा यार, ये तो सही नहीं है, मजा नहीं आ रहा। भोला बोल रहा था, प्रकाश तू पागल हो गया क्या यार, हम 100 रुपए कमा रहे हैं, एक हफ्ते में मैं नए जूते ले लूंगा, एक महीने में मैं हो सकता है नया घर ले लूं, एक दो साल में तो मैं 2 घर ले लूंगा, बहुत पैसा आ रहा है। बट समहाउ प्रकाश को ये बात नहीं जमी। प्रकाश ने कहा नहीं, मुझे ये नहीं करना, मैं क्या करूंगा, मैं बनाने वाला हूं पाइप, मुझे ये बाल्टी धोने का काम समझ नहीं आ रहा। भोला बोला तू पागल हो गया है क्या यार, पाइप बनाएगा, पाइप से क्या होने वाला है, तू कैसे बनाएगा पाइप, और जब तक तू पाइप बनाएगा तेरे पास कुछ टाइम बचा है, अभी कितनी बढ़िया जॉब है अपनी, 5 दिन काम करना पड़ता है, 2 दिन की छुट्टी मिलती है, उसके बाद 2 हफ्तों की पेड वेकेशन भी हमें मिलती है, क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है पाइप? प्रकाश ने बोला नहीं यार, मैं अपने फ्री टाइम में ना पाइप बनाऊंगा, जब मेरा ये काम हो गया बाल्टियों का फिर मैं पाइप बनाऊंगा। तो उनकी जिंदगी भी ऐसे ही कटती रही, दो बेस्ट फ्रेंड्स, जिसमें से भोला धीरे धीरे बहुत अमीर होते जा रहा है। वो बाल्टियां भर रहा है, ला रहा है, नए जूते, नया घर, पूरे गांव में फेमस हो गया था, मजाकिया बन गया था। और प्रकाश पूरे हफ्ते काम कर रहा था। वो उतनी बाल्टियां तो ले नहीं पा रहा था बिकॉज उसको पाइप के लिए भी गड्ढा खोदना था, पत्थर मिट्टी सब कुछ छोड़ छाड़ के उसको गड्ढे भी खोदने थे। तो काफी टाइम ऐसा चलता गया। प्रकाश गड्ढा खोद रहा है, पाइप बना रहा है, वो उतने पानी की बाल्टियां भी भर के नहीं ला पा रहा था। अगर भोला 10 ला रहा था तो प्रकाश सिर्फ 4-5 ले आ पा रहा था। गांव में भी प्रकाश को बोलने लगे प्रकाश पाइप वाला, प्रकाश पाइप वाला। प्रकाश को कोई फर्क नहीं पड़ता था, प्रकाश बस पाइप बनाया जा रहा था। इसी तरह 6 महीने बीत गए। प्रकाश बस खुद से यही बातें करता था, कोई बात नहीं, today's pain is tomorrow's gain, अपनी नजरें अंत गोल पे रखो, अपनी नजरें एंड गोल पे रखो, अपनी नजरें एंड गोल पे रखो। इस तरह से खुद को बोलता जा रहा था, बस करता गया, करता गया, करता गया। प्रकाश को पता था हो सकता है 1 साल लगे, 2 साल लगे, लेकिन जब ये बनेगा बहुत बढ़िया रिवॉर्ड आ सकता है मुझे। तो बस लगा रहा।
इसी तरह छह महीने बीत गए और छह महीने में अब प्रकाश का आधा पाइपलाइन बन चुका था। तो अब उसको नदी तक जाने की जरूरत नहीं थी, तालाब तक जाने की जरूरत नहीं थी, वो बस बीच में से ही पानी लेके वापस गांव में लेके जा सकता था। सडनली प्रकाश को देखने लगा कि यार अब मेरा काम धीरे धीरे थोड़ा सा ईजी हो रहा है। और वहीं दूसरे साइड भोला उतना इंटरेस्टिंग था नहीं, उसके कमर में दर्द था, हाथ में छाले थे, उतना मजाकिया भी नहीं था, उसको जो खरीदना था वो आ भी चुका था, फिर भी वो मेहनत किए जा रहा है क्योंकि उसके और सपने अभी तक पूरे हुए नहीं जितने उसने स्टार्टिंग में देखे थे। अब गांव में भी भोला को बोलने लग गए, भोला बाल्टी वाला, भोला बाल्टी वाला। उसको अच्छा भी नहीं लगता था। देखते ही देखते टाइम आया जब प्रकाश का पाइपलाइन हो चुका था कंप्लीट। अब उसको कहीं जाने की जरूरत नहीं थी, उसके घर तक सीधा पानी आ रहा था। ये देख के पूरे गांव वाले चौंक गए कि ये क्या हो गया, अब प्रकाश जितना चाहे उतना पानी सप्लाई कर सकता है। गांव के जो एल्डर्स थे वो बहुत खुश हो गए कि बाप रे प्रकाश क्या काम किया है, उसको ढेर सारा पैसा मिल रहा था, बिकॉज पानी तो उसी ने लेके आया ना गांव में, बहुत सारा पैसा मिला। यही सेम चीज प्रकाश ने अनगिनत गांव में करने लग गया, बहुत सारे गांव में करने लग गया, सेम कॉन्सेप्ट अलग जगह अप्लाई करने लग गया। प्रकाश के बाद बहुत पैसा आ गया। और वहीं दूसरे साइड भोला वहीं निराश बैठा हुआ था। तो प्रकाश और भोला तो थे बेस्ट फ्रेंड्स। प्रकाश गया भोला के पास, यार भोला मेरे साथ काम करेगा? <laughs> भोला बोला यार मजाक क्यों उड़ा रहा है, मैं जानता हूँ कि तूने ये सब बना लिया है, तेरे को मेहनत उतनी करनी नहीं पड़ेगी, तूने पहले बहुत मेहनत की, अब देखो मेरी हालत ख़राब है। प्रकाश बोला मजाक नहीं बना रहा हूँ यार, तू बेस्ट फ्रेंड है मेरा, साथ में काम करते हैं, ग्रो करेंगे। थे तो वो बेस्ट फ्रेंड्स, मिलके काम करने लगे, दोनों ने बहुत पैसे कमाए। इसी तरह ये गांव गांव में जाते थे, देखते थे यार हर जगह तो हम पाइपलाइन बना सकते हैं, और ये कोशिश करते थे कि और लोगों की मदद करें पाइपलाइन बिल्ड करने में। <laughs> लेकिन वहां जाके लोगों से जब बात करते थे तो एक ही एक्सक्यूज आती थी कि यार मेरे पास तो टाइम नहीं है, पाइपलाइन ये कौन बनाता है, पाइपलाइन बनाना नहीं होता है, मुझे पता है मेरा एक दोस्त है जो कि पाइपलाइन स्कैम में फंस गया था, मैं नहीं करने वाला ये, पाइपलाइन ये सब नहीं है, मैं बाल्टियां भरूंगा, आराम से काम हो जाएगा। बस ये देखते थे, और कुछ लोग जो पाइपलाइन बनाने के लिए रेडी थे उनके साथ ये जुड़ते थे, उनको लेते थे और बनाते थे। इसी तरह उन्होंने काफियों की लाइफ सुधारी। ये कहानी मैं आपको क्यों सुना रहा हूं? बिकॉज जो आज हम सीखने वाले हैं वो एक पाइपलाइन है। price action वो पाइपलाइन है जो कि आपने अगर एक दो साल मेहनत करके सीख लिया तो वो जिंदगी भर आपको रिवॉर्ड देने वाला है। ये ऐसी चीज है जो कि आप दुनिया के किसी भी मार्केट में, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो यानी रिलायंस, एचडीएफसी बैंक, कोई भी स्टॉक आप देख रहे हो, निफ्टी, बैंक निफ्टी इंडाइसेस देख रहे हो, करेंसीज देख रहे हो, Forex देख रहे हो, Crypto देख रहे हो, एनी मार्केट जिसका भी चार्ट है, आटे का चार्ट देख रहे हो, प्याज का चार्ट देख रहे हो, gold, aluminium, anything that you see, हर जगह आपको ये काम आने वाला है। ये ऐसी पाइपलाइन मैं आपको सिखा रहा हूं। आप ट्रेड कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, आज के लिए, दस साल के लिए, everywhere this concept will work. मैं आपको वो पाइपलाइन देने वाला हूं, तो वीडियो को स्किप मत करना, अंत तक देखना। इतना यूजफुल चीज मैं आपको दे रहा हूं, दिल से अपनाओ और पूरे शिद्दत से प्रैक्टिस करो। सो व्हाट्स अप गाइस, मैं हूं Sidhant, आप देख रहे हैं trading Sidhant. Let's dive straight into learning कि price action क्या है और हमें उसे अप्लाई कैसे करना है। Welcome to the best price action course, जो कि आपको एक Beginner से एडवांस लेवल तक लेके चले जाएगा। This is by Trading with Sidhant, मैं हूं आपका होस्ट। चलिए बात करते हैं क्या हो रहा है। सो price action वो चीज़ है जिसके थ्रू हम स्टॉक मार्केट के बिहेवियर को समझते हैं, प्राइस के एक्शन को समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं कोई गाड़ी का ट्रैक देख रहा हूं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ठीक है, तो उसमें गाड़ी यहां स्टार्ट हुई और यहां पहुंची, हम इसको कह सकते हैं this is car action. अब मान लो कि ये सेम कार पॉइंट ए से बी पे एक बार नहीं पचास करोड़ बार से ज्यादा जा चुकी है, तो अब कुछ ना कुछ पैटर्न तो बनेगा ना कि यार ये जो जा रही है, हमेशा मैं नोटिस कर रहा हूं कि इसके चक्के इतने ही डिग्री घूम रहे हैं, या फिर इसके चक्के में इतनी ही स्पीड आ रही है, इसके चक्के उतनी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। बस इसी पैटर्न की स्टडी है price action. मैं आपको इतना जरूर बता सकता हूं कि अगर आपने price action सीख लिया तो हर मार्केट में आप पैसा कमा सकते हो, हर परिस्थिति में, हर टाइप की सिचुएशन में। बहुत इंटरेस्टिंग स्टडी है ये। ऐसा मान लो कि अगर आप फॉर एग्जांपल क्रिकेट बैटिंग कर रहे हो तो आपके पास लाखों हजारों सालों का डेटा है, उतने टाइम तो क्रिकेट भी नहीं आता, लेकिन जब से क्रिकेट शुरू हुआ है जितना डेटा अवेलेबल है आप उस सारे डेटा को स्टडी कर रहे हो, अपने कंप्यूटर में डाल रहे हो और ये बस फिगर आउट कर रहे हो कि देखो यार, जब बैट्समैन थर्टी यार्ड सर्कल के बाहर मारता है तो सिंगल होता है कि नहीं, that's it. ये प्रोबेबिलिटी का खेल है। चलिए और समझते हैं कि इसमें एग्जैक्टली हमें क्या करना है, कैसे करना है। सबसे पहले तो इस वीडियो में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। हम सबसे पहले प्राइस का बिहेवियर समझेंगे, फिर ये समझेंगे कि ट्रेंड्स क्या होते हैं, चार्ट पैटर्न्स क्या होते हैं और सपोर्ट रेजिस्टेंस price action. ये तो खैर आपको दिख ही रहा है यहाँ पे क्या है। प्राइस का बिहेवियर यानी कि प्राइस एक सर्टन तरीके से ऊपर नीचे घूमता है। आप फॉर एग्जाम्पल आप कैडबरी का प्राइस अगर ट्रैक कर रहे होगे या फिर पेट्रोल का भाव ट्रैक कर रहे होगे, एक टाइम पे पेट्रोल बीस रुपए का मिलता था, पेट्रोल का प्राइस ये था, एक टाइम पे अभी एक सौ रुपए का मिल रहा है, सौ रुपये, एक सौ दस का मिल रहा है। इसको हम कहेंगे प्राइस का बिहेवियर। लेकिन ऐसा तो नहीं है ना कि एक ही दिन में बीस से ये सौ हो गया या एक सौ दस हो गया। बीस से कभी हो सकता है उन्नीस गया हो, कभी अठारह गया हो, कभी हो सकता है बाईस गया हो। तो ये कैसा बिहेवियर रहेगा, कुछ इस तरह का बिहेवियर रहेगा, राइट। इसी को हम स्टडी करेंगे और वही है प्राइस बिहेवियर। उस पर आगे जा जाके हम ये सारे कॉन्सेप्ट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो बने रहिएगा। नाउ सबसे पहले चैट, जो भी यहाँ पे देख रहा है, let me know क्या आप लोग तैयार हैं ये सीखने के लिए? अगर हाँ तो नीचे लिखे यस या फिर फायर की इमोजीज मुझे कमेंट्स में जरूर भेजिए अभी के अभी। और चलिए हम शुरू करते हैं सीखना कि what is price action.
सबसे पहले एक सिंपल सा एग्जाम्पल समझते हैं। मेरे को आप ये बताओ, आप गए हो सब्जी मंडी, ठीक है, सिंपल सब्जी मंडी गए हो, आपको टमाटर लेना है, मम्मी ने बोल दिया भाई टमाटर लेके आ, आप जा रहे हो, मम्मी ने बोला, बीवी ने बोला, जिसने ही बोला टमाटर लाने हैं आपने। एक दुकान के पास आपको 45 के मिल रहे हैं, एक के पास 50 के मिल रहे हैं, एक के पास 55 के मिल रहे हैं, एक के पास 60 के मिल रहे हैं। अब मान लो कि सबके पास एग्जैक्ट सेम क्वालिटी है, किसी के पास क्वालिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब लोग अलग अलग प्राइस पे बेच रहे हैं, एक 45, एक 50, एक 55, एक 60। किससे लोगे? जाहिर सी बात है 45 वाले से लोगे, क्योंकि सस्ता मिल रहा है, क्वालिटी सेम है, प्राइस सस्ता है, आराम से मिल जा रहा है, क्यों नहीं ले लिया आपने, ठीक है। अब मान लेते हैं 45 में तो आपने लिया, आपके से बहुत लोगों ने ले लिया, अब इसका हो गया स्टॉक खत्म, ओवर, स्टॉक ओवर। तो अब नेक्स्ट क्या बचा? रुपीज 50 वाला, 50 वाला, 60 वाला। अब आप किससे लोगे? एक या एक बार इसका हो गया तो आप किससे लोगे? जाहिर सी बात है आप लोगे 50 वाले से। फिर इसका खत्म तो आप 55 वाले से लोगे, 55 वाले से। इसका भी खत्म तो आप 60 वाले से लोगे। अब हम मान लेते हैं कि ये जो 50 वाला और 55 वाला है, ये दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि यार देखो एक काम करते हैं कि तू 50 में बेचेगा तेरे को हो जाएगा लॉस, और ये बोल रहा है कि देख यार मुझे नहीं लगता कि तेरे सामान बिकने वाले हैं, बिकॉज मैं 50 में बेचने को तो रेडी हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि आज मार्केट यहीं खत्म हो जाएगा, कल मैं फ्रेश माल ले आऊंगा और फिर लोग मेरे से ही खरीदने वाले हैं, समझ रहे हो? तो ये दोनों क्या करते हैं, जुड़ जाते हैं। ये लोग डिसाइड करते हैं कि नहीं हम एक काम करते हैं, हम दोनों अपने टमाटर जोड़ देते हैं और हम इसको कितने में बेचेंगे, 52 रुपीज में बेच देंगे। इसको भी थोड़ा सा प्रॉफिट हो गया और इसके भी टमाटर बिक गए और दोनों 50-50 स्प्लिट कर देंगे। टमाटर भी दोनों के पास ज्यादा हो गए और दोनों ने प्रॉफिट भी कमा लिया। इन्होंने क्या किया, प्राइस को मैच किया। तो शुरुआत में क्या हो रहा है, जब आपने पहला टमाटर लिया तो एक चार्ट है, चार्ट पे कुछ इस तरह की चार्ट रहेगी। यहां पे मान लो this, this price is let's say ऐसा कुछ प्लॉट करते हैं अपन, this is 40, 45, 50, 55, 45, 50, 55, ठीक है, और यहाँ 60 मान लो। इस तरह से प्राइस चार्ट चल रही है। तो जो पहला टमाटर बिका तब क्या होगा, जितने जितने टमाटर बिकते गए 45 पे ऐसे ऐसे एक लाइन प्लॉट हो गई। हर टाइम टमाटर बिक रहा है तो 45 पे एक लाइन आ जा रही है इस तरह की, ठीक है। और जैसे ही पहला टमाटर 50 में बिका, यहाँ पे वापस 50 का रेट आ गया। और उसी टाइम इमेजिन करो कि वापस इसको रियलाइज हो कि नहीं यार मेरे पास तो एक्स्ट्रा स्टॉक पड़ा है, तो बोला कि शिट मैं तो भूल ही गया था। अब क्या हुआ, वापस ये 45 में बेच रहा है, लोग वापस उससे ले रहे हैं। हमने क्या देखा, चलो ठीक है यार वापस लोग यहाँ 45 में ले तो वापस मार्केट यहाँ आ गया। इस तरह से चलता है। अब मान लो इसका खत्म, इसका खत्म, अभी सिर्फ इसके पास बचा है और ये 55 में बेचना चाह रहा है। मार्केट क्या करेगा, 50 गया, अब सीधा 55 पे चलने लग गया है, ठीक है। अब इसका बिक रहा है, इसका भी खत्म, अब 60 चला गया, अब सीधा इसका बिक रहा है।
इस सिंपल फंडे से स्टॉक मार्केट चलता है। यहाँ पे तो बस एक छोटी सी सब्जी मंडी की हम बातें कर रहे हैं, इसी को आप बहुत बड़े स्केल पे अगर देखोगे तो ये सेम चीज स्टॉक में, आपके हर तरह के अनाज में, करेंसीज में, Crypto में, सब जगह ये एग्जैक्ट सेम कॉन्सेप्ट चलता है। इसी तरह price action फॉर्म होता है चार्ट पे। बेसिक ह्यूमन साइकोलॉजी, आप सस्ते, सबसे सस्ता सबसे आसान तरीके से लेना चाहोगे, उसके बाद नेक्स्ट सस्ता, उसके बाद नेक्स्ट सस्ता, और जो सेलर है वो जो बेच रहा है वो चाहेगा कि वो ज्यादा से ज्यादा में बेचे जिसमें लोग खरीदना चाह रहे हैं। इसको पता है कि 45 में तो मेरा प्रॉफिट हो जा रहा है, ये ज्यादा ग्रीडी हो रहा है इसीलिए इसका नहीं बिक रहा। तो सेलर जो है वो ज्यादा ग्रीडी नहीं बन सकता, और बायर अगर बोले नहीं यार मैं 40 रुपीस के ऊपर देने ही नहीं वाला हूं, कुछ भी हो जाए, तो वो क्या बन रहा है, ज्यादा फियरफुल बन रहा है, यार 40 बहुत ज्यादा प्राइस है, मैं नहीं देने वाला। तो वो क्या करेगा, देखो 40 में बेचने को कोई रेडी नहीं है और 45 में 60 में कोई खरीदने को रेडी नहीं है, इसको तो एडजस्ट करना ही पड़ेगा ना। जो भी लोएस्ट प्राइस है जिसपे सेलर देने को रेडी है उस पर ये भाई को एडजस्ट करना पड़ेगा। अब क्या हो गया, this is the whole psychology. Buyer कितना पुश कर सकता है और सेलर कितना एडजस्ट कर सकता है। जब इन दोनों अग्री कर जाएंगे एक प्राइस पे तो वो एक ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह price action का फॉर्मेशन होता है गाइस। तो अभी जो हमने कॉन्सेप्ट डिस्कस किया उसको और कुछ नहीं बल्कि हम सप्लाई और डिमांड के नाम से जानते हैं। इकोनॉमिक्स में सप्लाई और डिमांड बहुत बेसिक सी चीज़ है। जितना जितना ज़्यादा सप्लाई होगा किसी चीज़ का उसका उतना दाम घटता जाएगा, प्राइस फॉल होगा, ठीक है। और जितना ज़्यादा डिमांड होगा उस चीज़ का उसका प्राइस राइज होगा, ठीक है। अब डिमांड सप्लाई कैसे होता है, मान लो कि बहुत लोग हैं जो टमाटर खरीदना चाह रहे हैं, तो सब लोग क्या डिसाइड करेंगे, भाई बहुत डिमांड है यार, हम करते हैं प्राइस बढ़ा देंगे कि टमाटर लोगों को बहुत ज़्यादा चाहिए, टमाटर चाहिए चाहिए। नेक्स्ट, अब देख रहे हैं लोग कि भाई टमाटर बहुत सारे हो गए हैं, भाई लेके जाओ, मेरा स्टॉक खत्म करो, जो प्राइस में हो रहा है निकालो, because टमाटर तो सड़ जाने वाले हैं। तब क्या होगा, सप्लाई बढ़ रही है, उससे प्राइस गिरना चालू हो जाएगा। सेम चीज स्टॉक्स में होता है, यार मेरे पास बहुत सारा स्टॉक हो गया है, ये गिरने वाला है, मेरे को नहीं चाहिए अपना, मैं सस्ते में बेचते आता हूँ, सस्ते में बेचते आता हूँ। एक बंदा सस्ता बेचा, सबको लगा कि नहीं सस्ता बेचना है, चार्ट सस्ता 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 दिखा रहा है, गरीब होते जा रहे हैं लोग, और प्राइस उसमें गिरने लग जाएगा। यही कॉन्सेप्ट है सप्लाई और डिमांड का, जो कि टमाटरों पे अप्लाई होता है, वो सेम चीज आपको चार्ट पे भी अप्लाई होता दिखेगा, उसके अलावा कुछ नहीं होता है मार्केट में। तो सिंपल सा रूल आप ध्यान रख लो, अगर डिमांड सप्लाई से ज्यादा है तो वो प्राइस को ऊपर लेके जाएगा, और अगर डिमांड सप्लाई से कम है तो वो प्राइस को नीचे लेके जाएगा। That's it. यानी सप्लाई ज्यादा तो प्राइस कम, डिमांड ज्यादा तो प्राइस ऊपर। That is it, this is the basic of stock market. अब पूरा खेल इसी पे चलता है। आप मेरे को बस एक बात बताओ, क्या ये पॉसिबल है कि डिमांड और सप्लाई एग्जिस्ट ही ना करे? अगर कोई कुछ खरीद रहा है या बेच रहा है तो उसमें डिमांड और सप्लाई तो आएगा ही ना।
आपके छोटे से चीनी से लेके टूथब्रश से फोन, साइकिल, कुछ भी इमेजिन कर लो, डिमांड और सप्लाई तो हर जगह होने वाला है। अगर पैसे इन्वॉल्व हैं वहां पर डिमांड और सप्लाई की बात है ही। घूस भी सोच लो, आपका घूस का रेट कब बढ़ेगा? जब भाई घूस की डिमांड ज़्यादा है कि यार कुछ करवाना है तो घूस देना पड़ेगा। और घूस का रेट कब कम होगा? किसी अस-, किसी दफ्तर में अगर कोई काम ही नहीं आ रहा, वो लगा यार दे दे यार सौ रुपये दे दे, मेरे साथ काम हो जाएगा। हर जगह जहां पैसा इन्वॉल्व है डिमांड सप्लाई वहां आ ही जाता है। ये बेस्ड ऑन ह्यूमन नेचर है, ये कहीं नहीं जाने वाला है। और जो पूरा price action है वो बेस्ड है सप्लाई और डिमांड पे, तो price action भी कहीं नहीं जाने वाला है। तो सिंस हमने ये समझ लिया है, अब आपको price action पे थोड़ा भरोसा तो हो जाना चाहिए कि देखो यार हम कुछ भी कर लें, price action will never change, कभी नहीं छोड़ने वाला। और ये ऐसी स्किल है जो एक बार आपने सीख ली तो जिंदगी भर के लिए समझो आपने सीख ली। चलो, सो अब तो हमने ये देखा कि टमाटर के प्राइस को कोई ना कोई इन्फ्लुएंस करता है, आपके मेरे जैसे बायर्स, लेकिन स्टॉक मार्केट के प्राइस को कौन इन्फ्लुएंस करता है? दो प्लेयर होते हैं स्टॉक मार्केट में, एक प्लेयर होते हैं इंस्टीट्यूशंस और एक प्लेयर्स होते हैं रिटेलर्स, यानी गरीब लोग, गरीब नहीं जिसका एक करोड़ दो करोड़ छोटे अमाउंट वाले। यहाँ पे इंस्टीट्यूशन में कौन आता है? इन्वेस्टमेंट बैंक्स आते हैं, म्यूचुअल फंड हाउसेज आते हैं, इंश्योरेंस की कंपनियां आती हैं, हेज फंड्स हैं, ब्रोकरेज हाउसेज हैं। ये सारे जो वो लोग हैं जिनके पास बहुत सारा पैसा होता है। These are called market makers. Market makers वो लोग होते हैं जो कि मार्केट में बहुत सारा पैसा लेके आते हैं और एक प्राइस को डिसाइड करते हैं, मूव करते हैं। इनके पास तो बहुत सारा रिसर्च होता है। फॉर एग्जाम्पल टमाटर का सीजन कब आने वाला है, वेदर फोरकास्ट क्या है, ये सब देखने का हक किसके पास है, या फिर ये सब डेटा ज़्यादा किसके पास अच्छे से अवेलेबल है? साइंटिस्ट के पास, या फिर जो एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा पैसा रखता है। जितना ज़्यादा पैसा उतना ज़्यादा डेटा एक्सेस और उतना ज़्यादा पैसा आप लगा भी सकते हो। वही लोग क्या करते हैं, they make the market, they decide where the market should go. अब आप बोलोगे अगर यार ये पांच लोग मिलकर डिसाइड कर रहे हैं तो ये तो बस इसी का खाएंगे, यानी हम और आप जैसे रिटेलर का खाएंगे, यानी जो ट्रेडर और इन्वेस्टर्स हैं जो कि अपना खुद का पैसा लगाते हैं उन्हीं का खाएंगे। ऐसा नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है ना कि इसकी जो रिसर्च है इससे मैच करे, इसकी जो रिसर्च है इससे मैच करे, इससे मैच करे, इससे मैच करे। सब लोग अपना अलग आइडिया, अलग कॉन्सेप्ट्स लगा के आते हैं मार्केट में। और सेम चीज़ आप भी हो, आप भी अपने अलग आइडियाज, अलग कॉन्सेप्ट लगा के आते हो। किसी को लग रहा है कि यार टमाटर तो कम होने ही वाला है, बारिश नहीं हो रही, ये हो रहा, वो हो रहा, और मान लो आप एक किसान हो तो आपको तो पता है ना कि यार देखो ये लोग बोल रहे हैं टमाटर टमाटर टमाटर, लेकिन मुझे पता है मैं इसमें बहुत गहराई से हूं इस इंडस्ट्री में, टमाटर को कुछ नहीं होने वाला। तो आप भी सही हो सकते हो। तो स्टॉक मार्केट बस उसी की स्टडी है, कितना आप जानते हो, कितना आप अपने खुद के नॉलेज को अप्लाई करते हो, कितना आप उस चीज़ को चार्ट पे स्टडी करते हो कि नहीं यार मैंने बहुत अच्छे से स्टडी किया है कि चार्ट में ये प्राइस इसी तरह बिहेव करता ही है। ठीक है, हो सकता है आप गलत भी हो, क्योंकि हर बार हर चीज़ सही नहीं होती। हो सकता है बारिश आ जाए, क्या कर लोगे आप इन केस ऑफ टमाटर।
सिमिलरली हो सकता है इन्होंने जो स्टडी की है इस बार एक्यूरेट नहीं निकली, इन्होंने जो स्टडी की है इस बार बहुत अच्छी निकली, तो इनको पैसा बनेगा और इनका लॉस हो जाएगा। That's it, that is the whole game. आपका काम बस इतना है कि आप लोगों को इन लोगों को जैसे सोचना सीखना है। और ये सारे अलग मेथड यूज करते हैं, किसी भी कंपनी का सेम मेथडोलॉजी नहीं रहता, सबका मेथडोलॉजी अलग रहता है। आपका काम बस इतना है कि ये समझना कि ये लोग क्या करना चाह रहे हैं और आप लोग सिमिलर तरीके अप्लाई करो कि ये लोग कहाँ खरीदने का सोच सकते हैं, कहाँ बेचने का सोच सकते हैं। वो हम सब कुछ इस वीडियो में सीखने वाले हैं। आप भी बहुत अच्छे से पैसा कमाना सीख जाओगे कि ये पूरे जो इंस्टीट्यूशन से लोग कैसे सोचते हैं। और बहुत सिंपल सा फंडा है, सप्लाई और demand, that is it, that is everything, और कुछ नहीं है स्टॉक मार्केट में। चलो, सो ये लोग तो चलो बेसिस क्या होता है इनका, ये लोग क्या देख के डिसाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई न्यूज़ आ गया, कुछ ग्लोबल इवेंट हो गए, कोई वॉर हो गया, न्यूज़ जैसे इलेक्शन आ रहा है, वॉर आ रहा है, मार्केट सेंटिमेंट यानी कि अब देश में लोग क्या सोच रहे हैं। जैसे इंडिया में अगर आप निफ्टी देखोगे तो आज जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ निफ्टी ऑल टाइम हाई मारा है, तो लोग देखेंगे कि यार मार्केट तो बहुत पॉजिटिव है, हमें भी खरीदना चाहिए। और क्या देखेंगे, कंपनी परफॉर्मेंस। फॉर एग्जांपल आप एच डी एफ सी में स्टॉक में बाइंग सेलिंग कर रहे हो, यार एच डी एफ सी का प्रॉफिट कितना हो रहा है, कितने कस्टमर्स ऐड कर रहे हैं ये लोग, ये फैक्टर्स देखते हैं, प्राइस कैसे चलेगा, गवर्नमेंट क्या पॉलिसीज निकाल रही है, कि गवर्नमेंट टैक्सेस बढ़ा रही है कि गवर्नमेंट इंटरेस्ट रेट बढ़ा रही है, गवर्नमेंट ज़्यादा मुश्किल कर रही है काम, गवर्नमेंट आसान कर रही है काम, इन सब चीज़ों पर डिपेंड करेगा। और इंडस्ट्री ट्रेंड्स यानी कि एग्रीकल्चर कैसा चल रहा है, एग्रीकल्चर में ये प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ख़राब लॉज ला रहे हैं अपने गवर्नमेंट वाले, तो उस केस में क्या होगा कि नहीं यार कुछ तो गड़बड़ है। इंडस्ट्री ट्रेंड यानी कि नहीं बहुत इनोवेशन हो रहा है, मेरे को लग रहा है ना कि इंडिया में टेक्नोलॉजी बहुत इनोवेटिव दिखने वाली है, बहुत सारा टेक्नोलॉजी बनने वाला है, तो मैं तो इन्वेस्ट कर देता हूँ टेक्नोलॉजी में। तो ये सारा कुछ देख के आप और आपके जैसे इंस्टीट्यूशंस इन्वेस्ट करते हैं मार्केट में, दैट इज इट. और इन सब के बेसिस पे ही आपका इन्वेस्टमेंट होता है। कोई ऐसे लोग हैं जो कि ये सारे फैक्टर्स देखेंगे, और कोई जरूरी नहीं है ना कि आप सारे फैक्टर्स देखो। कुछ लोग हैं जो सिर्फ एक आधा फैक्टर देखते हैं, कुछ लोग हैं जो कि हो सकता है एक दो तीन फैक्टर्स देखें। Not everybody can keep a track of everything. हो सकता है आपके कोई चाचा हैं जो गवर्नमेंट में काम करते हैं, तो आपको बहुत इंस्टीट्यूशन के पहले पता चल जाएगा कि गवर्नमेंट क्या करने वाली है। कोई जरूरी नहीं है कि सारे इंस्टीट्यूशन को पता हो कि गवर्नमेंट क्या करने वाली है, आपको पहले पता लग सकता है। आप एक इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, टेक में काम कर रहे हो, आपको कोई भाई है जो गूगल में काम करता है, वो आपको बता रहा है कि नहीं यार इंडिया में ना गूगल ये लॉन्च करने वाली है और वो इस कंपनी को अक्वायर करने वाली है, तो इस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ये न्यूज़ डेटा सबके पास अलग अलग तरीकों से आ सकता है, बहुत डायनामिक दुनिया है। ऐसा तो नहीं है कि आपको कुछ पहले पता ही नहीं चल सकता, पता चल सकता है ना। उसी के बेसिस पे आप पैसे बनाओगे और कोई और नहीं बनाएगा। हो सकता है आप गलत भी हो, बस यही खेल है। और गलत हो तो अपने आप को कैसे बचाना है उसके लिए भी हम आगे बात कर लेंगे इस वीडियो में। चलिए हमने ये तो समझ लिया ना कि क्या-क्या चीज़ों के बेसिस पे प्राइस मूव करता है, करेक्ट। अब इन सब चीज़ों से बनता है ट्रेंड।
ट्रेंड क्या है? ट्रेंड है मार्केट का डायरेक्शन, मार्केट किधर जा रहा है। अगर आप कोई स्टॉक देख रहे हो तो वो स्टॉक किधर जा रहा है, क्या वो स्टॉक ऊपर जा रहा है या वो स्टॉक नीचे जा रहा है, स्टॉक साइड जा रहा है, स्टॉक अटका हुआ है, स्टॉक क्या कर रहा है, यही है ट्रेंड। और ट्रेंड कैसे बनता है? और ट्रेंड्स कैसे बनते हैं? ट्रेंड्स बनते हैं जब ज्यादा लोग एक पर्टिकुलर चीज कर रहे हैं। इन द सेंस, जब डिमांड ज्यादा है तो मार्केट, हमने क्या डिस्कस किया था कि प्राइस ऊपर जा रहा है, that means this is called up trend. जब सप्लाई ज्यादा है तो प्राइस नीचे जा रहा है, this is known as a down trend. और जब डिमांड और सप्लाई में उतना कुछ खास डिफरेंस नहीं है तो प्राइस कहीं अटका हुआ है, this is known as a sideways market. और यही है ट्रेंड। ट्रेंड को आइडेंटिफाई कैसे करना है उसके लिए हम यूज करेंगे एक कॉन्सेप्ट जिसको हम कहते हैं स्विंग्स। तो जो जो प्राइस है ना वो कभी भी ऐसे सीधा ऊपर नहीं जाता, वो इस तरह का बिहेवियर करके ऊपर जाएगा या फिर इस तरह का बिहेवियर करके नीचे आएगा। एक ही बार में, एक ही झटके में ऐसा ऊपर नहीं चले जाता है। इसमें जो ये पीक्स और लोज बनाता है ना, इसी को हम कहते हैं स्विंग। जब मार्केट अप ट्रेंड में होता है तो वो जैसे ये अप ट्रेंड है, ऊपर जा रहा है, तो उसमें बनाता है higher high and higher lows. अब हाई और लो का क्या मतलब है? तो अगर हम सिर्फ इस पार्ट को देखेंगे तो इस पूरे मूव का ये हाई पॉइंट है, ठीक है, ये हो गया पहला हाई। अगर हम इस पॉइंट को देखेंगे तो ये इस छोटे से मूव का लो है, ठीक है, तो ये हो गया एक हाई और एक लो। उसके बाद हम क्या देख रहे हैं, फिर एक मूव हुआ, उसका यहां पे एक बनाया हाई, उसके बाद एक छोटा सा मूव हुआ, एक बनाया लो। क्या ये जो हाई है प्रीवियस हाई से ऊपर है? यस, तो वो बन जाता है हायर हाई। क्या ये जो लो है इस मूव से नीचे है, इस लो से नीचे है? यस, तो बन जाता है हायर लो। मतलब क्या ये जो लो है इस लो से हायर है, तो बन जाता है हायर लो। तो जब भी आप मार्केट को देखोगे हायर हाई और हायर लो बनाते हुए, तब समझ जाओ कि ये अप ट्रेंड में है। इसका ठीक उल्टा, जब आप देखोगे मार्केट इस तरह का लोअर हाई लोअर लो बना रहा है, ये क्या है, एक लो है और ये हाई है, लो है हाई है। क्या सेकेंड लो फर्स्ट लो से ऊपर है या नीचे है? लो है, right, so this is a lower low. क्या सेकेंड हाई पहले हाई से ऊपर है या नीचे है? It's a lower high. So lower high and lower low मतलब डाउन ट्रेंड। आप देखोगे जब साइडवेज है मार्केट तो कुछ ऐसा क्लैरिटी आपको देगा नहीं, कुछ इस तरह का बिहेवियर करेगा। इसको हमें कर देना होता है इग्नोर। इन मार्केट्स में हम कुछ कर सकते हैं, इन मार्केट्स में हम कुछ कर सकते हैं, इस मार्केट को हमें कर देना होता है इग्नोर। ठीक है, इसको एक बार मैं चार्ट पे आपको दिखा देता हूँ। ये है निफ्टी का चार्ट, यानी इस चार्ट को देख के हम ये समझ सकते हैं कि हमारा पूरा देश क्या कर रहा है, इंडियन मार्केट क्या कर रहा है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे मार्केट तो सीधा क्लियरली ऊपर जा रहा है। क्या देखो, this is making a higher high एक हाई है, उसका एक छोटा सा लो बनाया, फिर एक हाई बनाया, फिर एक लो बनाया, अब फिर हाई बना रहा है। This is what higher high, higher low, that's it. That means the stock is in up trend, that's it, इतना ही है, दैट्स इट। ये ट्रेडिंग हो गया। और कुछ देखते हैं, इस चार्ट को देखो, ये मार्केट क्या कर रहा है, ये मार्केट है फंसा हुआ ना, हाईज को ब्रेक कर रहा है तो लोज भी ब्रेक कर दे रहा है, कभी हाई ब्रेक कर रहा है, कभी लो ब्रेक कर रहा है। So there is no clarity, इसको हम कहेंगे साइडवेज। ठीक है, इसी तरह और एक चार्ट दिखाता हूं आपको, तो मार्केट क्या कर रहा है, सी ये हाई है, लो है, हाई है, लो है, हाई है, लो है। ये क्या कर रहा है, एक high low high low high. This is a lower high, this is a lower high and lower low. This is what makes it a down trend. खत्म। अब आपने सीख लिया है कि ट्रेंड्स क्या होते हैं। इन स्विंग आइडेंटिफिकेशन को आपको इंप्रूव करना है, मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आप जाके ये वाला देख सकते हो, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। ठीक है, सो फॉर now बस इतना समझो कि हमें हायर हाईज और हायर लोज या लोअर हाईज लोअर लोज, बस हाई लो को आइडेंटिफाई करके हम ये समझ सकते हैं कि मार्केट किस ट्रेंड में है। और trend identification is one of the first steps of learning what price action is. तो जैसा हमने अभी डिस्कस किया, इस तरह का higher high higher low pattern बना तो ये अप ट्रेंड है, इस तरह का lower high lower low pattern बना ये डाउन ट्रेंड है, और इस तरह का चार्ट बना है तो ये साइडवेज अटका हुआ है। और इन्हीं हाई और लो के कॉम्बिनेशन से बनती है सपोर्ट और रेजिस्टेंस। सपोर्ट और रेजिस्टेंस क्या होता है, चलिए उसको भी हम एग्जाम्पल से समझते हैं। वही टमाटर का एग्जाम्पल हम लेते हैं। आपने 45, 50, 45, 50, आप हो सकता है 6 महीने से रोज टमाटर की शॉपिंग करने जा रहे हो और आपको लगभग 45 से 50 रुपए तक के रेंज में मिल जा रहा है, 45 से 50। So you are now comfortable at that price. मान लो कि ये प्राइस है वो 45 से 50, ठीक है, मान लो आप इस पर कंफर्टेबल हो गए कि नहीं यार ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है चलेगा कोई बात नहीं। तो अब क्या हो गया, सडनली आप देख रहे हो भाई मार्केट ऊपर जाता जा रहा है। अब आप क्या सोचोगे भाई महंगा हो रहा है, ये हो रहा है महंगा, अब मैं नहीं लेने वाला, अब मैं नहीं लेने वाला। सो धीरे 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 जैसे ही बहुत ऊपर चले जाएगा, मान लो यहाँ पे ये हो गया सिक्सटी रुपीज, आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, सिक्सटी रुपीज होने के बाद फोर्टी फाइव फिफ्टी से सिक्सटी रुपीज चला गया, मार्केट क्या कर रहा है नीचे आ गया। सेम चीज वापस फोर्टी फाइव फिफ्टी आया, चलो बहुत लोग ले रहे हैं, लोगों ने क्या किया ग्रीड हो गए, जो बेचने वाले थे ग्रीडी हो गए, वो क्या किए वापस महंगा हो गया, महंगा हो गया, महंगा हो गया, वापस जैसे ही महंगा हो गया फिर मार्केट नीचे आ गया। ठीक है, बस ये ग्रीड और फियर के चक्कर में मार्केट चढ़ता है। जैसे ही सस्ता हो गया और ज्यादा लोग खरीद रहे हैं तो दुकानदार वाले ग्रीडी हो गए, जैसे ही महंगा हो गया ज्यादा लोग नहीं खरीदते तो सस्ता हो गया मार्केट, बस। और यही चीज साइकिल चलता रहता है, 45 50 60 50 50 60, यही चीज चलता रहता है। ये टमाटर के प्राइस में हो गया, निफ्टी के प्राइस में हो गया, और ये सारा खेल इंस्टीट्यूशंस और रिटेलर्स मिलके खेलते रहते हैं और ये जिंदगी भर चलता रहेगा। ठीक है, आप नोटिस करते हो जैसे पेट्रोल का दाम है, किसी दिन अगर आप नोटिस कर रहे हो, अगर प्राइस 110 चल रहा है, सडनली स्लैश होके 90 हो गया, तो आप तो पागल हो जाओगे यार, बहुत सस्ता हो गया है, आप ग्रीडी हो जाओगे, आप ज्यादा पेट्रोल भराओगे, आपकी जो गाड़ी नहीं है आप तो भाई टंकी लेके जाओगे, बेड भर दो यार, टंकी में भर दो पेट्रोल, क्यों भाई सस्ता हो गया है। इसी को कहते हैं ग्रीड। और जैसे ही 130 रुपए हो गया, बोलोगे नहीं यार बहुत महंगा हो गया, एक काम करते हैं अभी गाड़ी नहीं लेंगे, तो वो सेंसेशन जो आती है ना आपके अंदर, जो ग्रीड और फियर की जो सेंसेशन होती है, इसी के बीच में मार्केट चलता रहता है। और यही सर्टन लेवल्स होते हैं, जैसे 90 का प्राइस ये मान लो, 110 का प्राइस ये मान लो, एक बार 90 आएगा वापस लोग ग्रीडी हो गए, एक बार 110 हो गया वापस लोग डर गए, 90 हो गया ग्रीडी, 110 हो गया फियर। तो वैसे ही क्या होगा, अगर 3-4 बार वो नो-, लोग नोटिस कर रहे हैं कि 110 का प्राइस आ रहा है तो फियर हो रहा है, वो बन जाता है एक रेजिस्टेंस लेवल, वहां से प्राइस रेजिस्ट करता है। और एक प्राइस जहां से बार बार बाउंस होता है वो बन जाता है सपोर्ट लेवल, ठीक है। और यही चीज है जो मार्केट को ऊपर नीचे कराते रहती है, और इसी चीज को हमें स्टडी करना होता है मार्केट में, that is it. तो पहला तो हमने डायरेक्शन देख लिया, और दूसरी चीज हमें देखनी है कि डायरेक्शन में रुक कहां रहा है और चढ़ कहां रहा है। हर एक स्विंग हमने high low high low high low देखा था ना, हायर हाई लोअर लो, हर एक स्विंग अपने में एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है। Because simple सी चीज समझो कि मार्केट ऐसे जा रहा है, नीचे आया फिर ऊपर जा रहा है, ये जो लेवल है यहां से मार्केट किसी रीजन से नीचे आया ना, तो ये अपने में एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, करेक्ट। यानी यहां पे प्राइस ऐसा होगा कि नहीं यार यहां पे लोग डर गए थोड़े से, फिर सडनली एक वापस प्राइस बाउंस आ गया कि नहीं यार इतना डरने की कोई बात नहीं है, बिंदास खरीदो बिंदास खरीदो, यहां पे लोग वापस हो गए ग्रीडी, और इसी ग्रीड में मार्केट चला गया ऊपर, खत्म, that's it, this is it, this is support resistance, और कुछ नहीं है। आप इसमें ध्यान रखना कि सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन्स होते हैं चार्ट पे, लाइंस नहीं होते। चलिए हम एक चार्ट पे चलते हैं, अपने निफ्टी का ही चार्ट देखते हैं, उसमें थोड़े सपोर्ट रेजिस्टेंस हम ड्रॉ करते हैं। चलो अब आप एक चीज नोटिस करो कि मार्केट कहां कहां से आया और कहां कहां गिरा। सबसे पहले इस हाइट पे आया और नीचे चला गया, करेक्ट। तो ये अपने आप में क्या बन गया, रेजिस्टेंस बन गया, ये वाला पॉइंट ये बन गया एक रेजिस्टेंस पॉइंट। नेक्स्ट चढ़ा कहां से मार्केट, पहले चढ़ा था यहां से, ये अपने में एक सपोर्ट बन गया, ठीक है। तो ये एक सपोर्ट लेवल है। तो अब आप नोटिस करो क्या हो रहा है, जो पहले रेजिस्टेंस पे आया मार्केट चला तो गया, जब अगला सपोर्ट पे आया मार्केट वापस यहां थोड़ी देर रुका, सपोर्ट से ऊपर चला गया, फिर रेजिस्टेंस आया, रेजिस्टेंस से इसने थोड़ा सा नीचे गिराया खुद को, और ये हमेशा काम करता रहेगा। रेजिस्टेंस और सपोर्ट का कॉन्सेप्ट इसी तरह चलता ही रहता है, चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। तो बस इसी चीज को आपको देखना है। जब रेजिस्टेंस पे आया ये एक लेवल था 21,500 600 का, जब सपोर्ट पे आया 21,350 का लेवल था। यहां पे जब मार्केट आया तो वापस यहां पे डिमांड बढ़ गया। डिमांड कैसे बढ़ गया? Because past में यहां पे बाइंग हुई थी, और पास्ट में बाइंग हुई थी मतलब कोई ना कोई इंस्टीट्यूट, कोई ना कोई इंसान, कोई ना कोई मैनेजमेंट फंड वो सोच रहा है कि ये प्राइस बहुत अच्छा है भैया, यहां पे आया तो हमें खरीदना है, यहां पे हमें थोड़ा सा ग्रीडी हो सकते हैं। ऑफ कोर्स इसको नीचे तोड़ के गया, इसका क्या मतलब है? इसका कोई मतलब नहीं। इसका मतलब है कि यहां पे जो लोग ग्रीडी थे उससे कहीं ज्यादा लोग डर चुके थे, मोर पीपल वर अफ्रेड, नहीं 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 नहीं, यहाँ पे ग्रीडी नहीं हो सकते, अभी भी सस्ता है, अभी, अभी भी महंगा है, नीचे बेचो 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 बेचो। और जैसे ही ये वाला प्राइस आया, जो भी प्राइस है, तो यहाँ पे सडनली लोग क्या हो गए, यहाँ पे लोग हो गए वापस ग्रीडी, नहीं यार अब ठीक है, बहुत जितना सस्ता होना था हो गया है, अब इसको खरीदो, बिंदास खरीदो। और देख लो जैसे ही खरीदना चालू किए, इट इज नाउ मूविंग, खत्म, दैट्स इट, बस। और एक चीज बस आप ध्यान रखना, एक सिंपल सा रूल, जो पहले सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस बन जाएगा और जो पहले रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट बन जाएगा। क्यों? बिकॉज आपके दिमाग में पेट्रोल का 90 और 110 का प्राइसिंग चल रहा है, करेक्ट? 90 और 110 ये प्राइसिंग के बीच में पेट्रोल कंटिन्यूअसली घूम रहा है, इधर इधर, ये हमेशा हो रहा है। सो नाउ मान लो कि प्राइस चला गया 85, ठीक है, काफी टाइम 85 पे ही अटका रहा। अब सडनली मार्केट जब 90 पे जाएगा, अब आपको लगेगा नहीं यार 90 जो प्राइस थी ना मेरे को याद है, ये महंगा है। अब आपके लिए 90 सस्ता नहीं, 90 महंगा हो गया है। क्यों? बिकॉज अब आपके लिए 85 करेक्ट प्राइस है, यार ऑलरेडी सस्ता हो चुका है। दैट इज वाई जो प्रीवियसली सपोर्ट लेवल था, सपोर्ट कैसे, 90 पे मार्केट आ रहा था तो यहाँ पे लोग ग्रीडी हो रहे थे, जहां पे लोग ग्रीडी होते हैं दैट बिकम सपोर्ट लेवल, ठीक है। और जैसे ही इसको तोड़ दिया और वापस इधर आया, वापस 90 पे आया, तो अब आपको लग रहा है नहीं यार 90 महंगा है। क्यों? क्यों? नीचे हो गया ना, सस्ता हो गया ना, अब यहां पे मतलब महंगा है, इसलिए आप देखोगे थोड़ा सा यहां पे आया dip. So previous support becomes resistance, previous resistance becomes support, that is it. यही है सपोर्ट रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट। सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको और गहराई में जाननी है तो मेरी जाके ऊपर वाली वीडियो जरूर देख लेना, बढ़िया वीडियो है। बस ये कुछ रूल्स आपको मैं समझा देता हूं। पहला रूल है कि सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन होता है चार्ट पे, एक लाइन नहीं है। मतलब ऐसा नहीं कि 90 मतलब 90, हो सकता है 91 हो, 90, 89 हो, ये पूरा एक रेंज हो गया ना। 90 तो एक सीधा लाइन हो गया, इसको आप एक जोन मान लो चार्ट पे। ये जोन हमें ड्रॉ करना होता है, कैसे ड्रॉ करना ऑलरेडी मैं आपको बता दिया। सेम चीज विद रेजिस्टेंस। अब ये जो जोन है ये बेसिक इकोनॉमिक्स के थ्रू फॉर्म होते हैं, जो कि है सप्लाई और डिमांड। तो ये जिंदगी भर मार्केट में रहने वाले हैं, चार्ट से कभी कहीं नहीं जाने वाले हैं। और एक चीज, हायर टाइम फ्रेम यानी कि ज्यादा एक्यूरेसी। टाइम फ्रेम यानी कि हम उसको 15 मिनट पे देख सकते हैं, एक घंटे पे देख सकते हैं, वन डे के चार्ट पे देख सकते हैं। वो चार्ट कहाँ देखना है, कैसे देखना है, आगे मैं आपको सिखा दूंगा, बट फॉर नाउ बस इतना समझो कि हायर टाइम फ्रेम मतलब मोर एक्यूरेसी, यानी कि आप सिर्फ पिछले 4-5 दिन का डेटा देख के ये नहीं समझ सकते कि क्या महंगा है क्या सस्ता है। आप अगर पिछले एक साल का डेटा देख रहे हो आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगा ना, बस इसीलिए हायर टाइम फ्रेम से ज्यादा एक्यूरेसी हो जाती है, बिकॉज ज्यादा डेटा आपके पास आ जाता है। नेक्स्ट, 3 से 4 टच जैसे ही हुआ तो उस समय लेवल स्ट्रांग हो जाता है, यानी सिर्फ एक टच में लेवल उतना स्ट्रांग नहीं है, दो टच में थोड़ा ज्यादा स्ट्रांग है, 3 और 4 टच इज द स्ट्रॉन्गेस्ट, और पाँच छह टच से वापस ये वीक होने लगता है। जितने ज्यादा टच होते रहेंगे आफ्टर थ्री एंड फोर वो उतना वीक होता जाएगा लेवल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट समझते हैं। एक सिंपल तरीका आपको बताता हूँ सपोर्ट रेजिस्टेंस के थ्रू आप ट्रेड कैसे कर सकते हो। सबसे पहले आपको वो टचेस देखने हैं, जहां टचेस मिल गए उसको आप इंपॉर्टेंट लेवल मान के मार्क कर लो। सेकंड, जैसे ही प्राइस उनके पास आएगा वहां पे एक पैटर्न का हम वेट करेंगे। ये पैटर्न क्या है वो अगर जानना है, मेरी कंप्लीट कैंडलस्टिक पैटर्न की ट्यूटोरियल है, यहां जाके जरूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। दो कंप्लीट वीडियो आपने देख लिया, आपको ट्रेडिंग पूरी आ जाएगी, ऐसा समझ लेना ऑलमोस्ट, ठीक है। उसके बाद प्राइस क्या करेगा, या तो ब्रेकआउट कर देगा या ब्रेकडाउन कर देगा, उसी में हमें ट्रेड लेना है। वो कैसे होगा हम अभी वो समझेंगे। अगर साइडवेज मार्केट है और ऊपर निकाल दिया, इसको हम कहते हैं ब्रेकआउट, और साइडवेज मार्केट है नीचे निकाल दिया, इसको हम कहते हैं ब्रेक डाउन। हमें यहां पे यहां पे ट्रेड लेना है, दैट्स इट। रिवर्स कर रहा है, entry on pattern. Again reverse मतलब क्या, मार्केट अप ट्रेंड में जा रहा है और यहां से पलटने के साइंस दिखा रहा है, ठीक है। तो हम यहां पे कुछ पैटर्न बनेगा तब ट्रेड करेंगे। क्यों? प्रीवियस स्विंग को तोड़ दिया। स्विंग को तोड़ना मतलब जो प्रीवियस डिमांड जोन था वो भी कमजोर हो गया, उसको तोड़ दिया मतलब वहां पे हम एक पैटर्न देके ट्रेड कर लेंगे। तो कुछ price action strategy, जैसे ब्रेकआउट की हम बात कर रहे हैं, या तो स्विंग हाई या लो का ब्रेक होगा उसको हमें देख के ट्रेड करना है, और ब्रेकआउट कुछ इस तरह का दिखता है। चलो वो भी मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूं कि कैसा होता, कैसा होता है वो। जैसे आप निफ्टी में देख रहे होगे, मार्केट यहां पे अटका हुआ था इस रेंज में, ठीक है, मार्केट यहां पे फंसा हुआ है, ये कहीं निकल ही नहीं पा रहा। जैसे ही ब्रेक किया, this is called a breakout strategy, यहां पे हमें एंटर करना होता है, this is called a breakout strategy. और एक चीज देखो, पैटर्न शिफ्ट कैसे होता है, पैटर्न शिफ्ट आपको दिखाता हूं, वो भी आप समझो। देखो मार्केट यहां पे क्या कर रहा है, स्विंग्स बना रहा है ना, एक इस तरह का कुछ स्विंग बनाता आ रहा है। तो मार्केट ने जैसे ही ये प्रीवियस स्विंग, यहां प्रीवियस स्विंग है, प्रीवियस स्विंग को जैसे ही तोड़ा, यहां पे हम एंट्री कर जाएंगे। That's also a breakout strategy. एक या तो रेंज को तोड़ दे, दूसरा जो प्रीवियस पैटर्न है उस तरह से नहीं, जो प्रीवियस पैटर्न है, ठीक है, ये डाउन जा रहा है, तो जब इसको तोड़ेगा तब हम ट्रेड लेंगे। This is called a breakout, this is also called a breakout. अब रिवर्सल मतलब यहां कहीं, जैसे इस पॉइंट पे आया, टेस्ट किया, ऊपर निकाल दिया, यहां से रिवर्सल हो रहा है, यहां पे हम ट्रेड देखेंगे, इसके बारे में हम बात करते हैं। इसको कहते हैं डबल बॉटम पैटर्न। अब हम वो सब भी सीख लेते हैं, चलो। बट डबल बॉटम ये सब पैटर्न सीखने से पहले हमें जानना पड़ेगा कि एक और स्ट्रैटेजी होती है जिसको हम कहते हैं पुल बैक। पुल बैक यानी क्या, जब मार्केट एक ट्रेंड में है, आपको पता चलेगा कि यार ये तो अप ट्रेंड है क्लियरली। जब मार्केट नीचे आएगा, रिमेंबर हमने क्या डिस्कस किया था, प्रीवियस रेजिस्टेंस, ये जो रेजिस्टेंस लेवल है is can act as a support, ये जो सपोर्ट बन गया, सपोर्ट बन गया। तो जो पुल बैक आएगा इधर, यहां पे हमें रिवर्सल पैटर्न देखना है। एक तरीका हम क्या देख रहे थे कि इसको ब्रेक करेगा, दूसरा तरीका ये कुछ इस तरह का रहेगा पैटर्न, देखो समथिंग लाइक दिस, ऐसे आया होगा मार्केट, ये सेम लेवल, ठीक है। जब वो पुल बैक करेगा टू दिस एरिया, जैसे यहाँ ऊपर देखो, ये जब सेम लेवल सेम एरिया के पास पुल बैक कर रहा है, यहाँ पे हम ट्रेड लेंगे। यहाँ पे क्या देखेंगे, again we look at candlestick pattern, यहाँ पे हम देखेंगे, इसको हम कहते हैं शॉर्ट टर्म वीकनेस, क्योंकि ट्रेंड कैसा है, कंटिन्यूस ऊपर नहीं जाता, रुक रुक के ऊपर जाता है। जब फर्स्ट रुकेगा हम यहाँ पे एंटर कर जाएंगे, फर्स्ट नहीं सेकंड जब रुकेगा तब हम वहां पे एंटर कर जाएंगे। This is called pull back strategies, ठीक है। इसको आप सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ यूज कर सकते हो, इसको आप ट्रेंड लाइंस के साथ यूज कर सकते हो, इसको आप मूविंग एवरेज के साथ यूज कर सकते हो। ये सारे Beginner कॉन्सेप्ट्स है अपने में। अगर आपको ये नहीं आता उसकी चिंता नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट रेजिस्टेंस बना के ट्रेड कर सकते हो, जो कि पुल बैक एरियाज है, दैट्स इट। उसके अलावा आपको कुछ सीखने की जरूरत नहीं है। This is this is it guys. ये बहुत सिंपल चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ और सिंपल चीज़ें ही मार्केट में काम करती है। अब जितना कॉम्प्लिकेट करोगे उतना ट्रेडिंग आपके लिए कठिन होती जाएगी, और जितना कठिन होते जाएगा पैसा नहीं बनाओगे, आप माथा अपना खपाते रहोगे, उसका कोई फायदा नहीं है। Just keep it simple in the market. इन्हीं चीजों के कॉम्बिनेशन से कुछ चार्ट पैटर्न्स बनते हैं, जैसे कि एक ये फेमस ट्रायंगल पैटर्न्स हैं, वेजेस भी एक हिसाब से ट्रायंगल है, ये तो खैर नॉर्मल ट्रायंगल पैटर्न ही है, फ्लैग भी एक हिसाब से ट्रायंगल पैटर्न ही है। जैसे ये एक रेजिस्टेंस लेवल बन रहा है, ठीक है, ट्रेंड अप है, सपोर्ट रेजिस्टेंस बन गया, उसको ऊपर तोड़ा ब्रेकआउट, ऊपर तोड़ा ब्रेकआउट, ऊपर तोड़ा ब्रेकआउट। ये पैटर्न्स आपको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, फिर भी मैं एक पैटर्न्स की पीडीएफ नीचे शेयर कर दूंगा, आप वहां से डाउनलोड जरूर कर सकते हो, फ्री रहेगा, don't worry about that. वहां से डाउनलोड कर लें ताकि आपको पैटर्न समझ में आ जाए। तो रट्टा करने की जरूरत नहीं है, बट जब भी ये चार्ट पे होते हैं यूजुअली हायर चांसेस है कि ये काम करें। क्यों? क्योंकि ये साइकोलॉजी पे बेस्ड है। ये ऐसा नहीं है कि भाई पैटर्न बन गया, पैटर्न को हमें रट्टा करके ट्रेड कर लेना। कभी भी रट्टा मत करो, समझो इसको। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक चीज समझाता हूं, इसका ट्रेंड अप है, पहली चीज अप ट्रेंड है, और हम कहां का ट्रेड ले रहे हैं, ऊपर की साइड का ट्रेड ले रहे हैं, पहला चीज सही हो गया। नेक्स्ट, ये क्या कर रहा है, आके यहां पे अटका हुआ है एरिया में, साइडवेज हो चुका है, सप्लाई और डिमांड कहीं निकल ही नहीं पा रही। और जैसे ही लोगों को लगा कि ये 50% पे आ चुका है, 50% मतलब क्या, जो लोग यहां खरीद के गए थे उनको लग रहा कि नहीं यार अब ये 50% ऑफ हो चुका है, उन्होंने डिसाइड किया कि नहीं अब हम भी खरीदते हैं बिकॉज हमें अच्छा खासा डिस्काउंट मिल गया है। ये जो टॉप पे लोग थे, लोग थे जिन्होंने मिस कर दिया मूव, जिन्होंने ये पूरा मूव मिस कर दिया, उनको लगा कि नहीं यार अब बढ़िया डिस्काउंट है, हाई से 50% ऑफ मिल चुका है, उन्होंने खरीदा, मार्केट अप। ये है उसके पीछे की साइकोलॉजी। आज की डेट में तो खैर ये कंप्यूटर्स करती हैं, बहुत सारे, बहुत सारे बड़े बड़े एल्गोरिदम्स करते हैं, तो आपको इसके पीछे ज़्यादा माथा खपाने की ज़रूरत नहीं है। बट जस्ट रियलाइज कि ये काम करने के पीछे लॉजिक है, ये सिर्फ पैटर्न बन गया ऐसा नहीं है, लॉजिकली ये पैटर्न्स डिसाइड हुए हैं, पैटर्न्स क्यों काम करते हैं इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक है, ठीक है। इसी तरह एक और पैटर्न आपको दिखाता हूँ, दो बहुत कॉमन पैटर्न्स हैं। This is known as the double top and head and shoulder pattern, ये भी काफी कॉमन पैटर्न है, डबल टॉप डबल बॉटम, जैसे एक दो, ये क्या है, सपोर्ट लेवल है। अभी हमने डबल बॉटम के बारे में बात किया था, सपोर्ट लेवल है। सपोर्ट लेवल पे आया, फर्स्ट टाइम ऊपर निकालने को ट्राई किया, ये ट्रेंड मान लो, नेक्स्ट टाइम आया वापस तोड़ दिया इस लेवल को, एंड मार्केट is up.
फंडा क्या है, सेलर ने पुश किया नीचे, एक सपोर्ट बन गया क्योंकि मार्केट बाउंस हुआ, वापस लोगों के लिए नहीं यार ये सस्ता ही है, ये महंगा हो रहा है, नीचे बेचो। लेकिन अगेन यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग बायर्स आ गए, तो सेलर को लगने लगा डर। सेलर जैसे ही फियर में गया, मोर बायर्स केम, सेलर को लगा कि नहीं यार हमें भी निकल जाना चाहिए, और सेलर जब निकलेगा तो वो क्या करेगा, बाई करेगा, मार्केट चला गया ऊपर। That's it. यही बन गया आपका डबल बॉटम डबल टॉप। इसका ठीक उल्टा इसको हम कहते हैं डबल टॉप। That's it. ये क्या है, 50% लेवल है, इस पूरे मूव का 50% मान लो, वहां से नीचे चला गया। बहुत सिंपल चीजें हैं। 50% ऑफ मिल रहा है, किसी को लग रहा है कि महंगा है, किसी को लग रहा है सस्ता है, बेच रहे हैं खरीद रहे हैं, बस इसी के कॉम्बिनेशन पे मार्केट चल रहा है। अगेन पैटर्न रट्टा मत करो, बहुत आसान चीजें रखो इसको आराम से, पढ़ लेना, पीडीएफ देख लो और मार्केट में अप्लाई करके देखते रहना, इसको हमेशा काम करता रहेगा। सेम चीज हेड एंड शोल्डर का पैटर्न जो है, एक बार आए वापस पुश करने को ट्राई किया कि नहीं यार ये हो गया बहुत महंगा है, तो 3 बार बायर ने पुश किया ऊपर, 3 बार, लेकिन मार्केट ऊपर जा ही नहीं पाया। और एक जो सपोर्ट लेवल बना रहा था उसको जैसे ही नीचे तोड़ा, मार्केट इज आउट, गॉन, खत्म। That is it. This is how patterns are formed. Pattern कोई अजूबा चीज नहीं है जो बस बन गया, हम क्यों ट्रेड कर रहे हैं रट्टा मार के याद करके, ऐसा नहीं है। समझो ना वहां पे क्या हो रहा है। अब तो मुझे पैटर्न्स का नाम से फर्क नहीं पड़ता, बस है ठीक है, काम करता है, भरोसा हो गया, करते रहेंगे। आपको भी इस पर सबसे पहले भरोसा करना जरूरी है और उसके लिए आपको बैक टेस्ट करना पड़ेगा, पीछे जाके देखना पड़ेगा, वो हम लास्ट में बात करेंगे उसका। अभी चलो नेक्स्ट चीज बात करते हैं कि ये कॉन्सेप्ट तो ठीक है, इसमें अभी आप एंटर एग्जिट स्टॉप लॉस ये कैसे लगाओगे, एंट्री एग्जिट क्या होती है, एंट्री एग्जिट यानी बाई सेल क्या देख के करोगे, अगर आप इन्वेस्ट भी कर रहे हो तो क्या देख के करोगे। सबसे पहले चीज एंट्री क्या देख के करनी है आपको, आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट लेवल्स देखना है अपना कि कौन से जोन बने हैं। हायर टाइम फ्रेम मतलब क्या, 1 वीक पे देखो, 1 डे पे देखो, 1 आवर पे देखो। अगर आप ट्रेड कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो तो 1 मंथ पे भी देखो, ठीक है। इन्वेस्टिंग करना है ना तो सेम फंड आप यूज कर सकते हो to you invest on a 1 month chart, price action देख के कि ट्रेंड क्या है, कहां पे आ रहा है, सपोर्ट पे आ गया चलो बाई कर लेते हैं, ये सपोर्ट पे आ गया आप बाई कर लो, that is how investment works, अगर सिर्फ चार्ट देख के करना है तो। उसके बाद एक टाइम फ्रेम ड्रॉप करो और अपने ट्रेड को प्लान करो, यानी कि आपने इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी को देखी है, 1 मंथ पे देखा, 1 वीक पे देखा, तो 1 डे के चार्ट पे देख के ट्रेड कर लो। आपने ट्रेड क्या देखा, 1 डे पे देखा, 1 आवर पे देखा, स्टडी किया, इन दोनों पे स्टडी किया, इस पे ट्रेड किया, इन दोनों पे स्टडी किया, इस पे ट्रेड किया, that's it, that's it. 2 + 1 का सिंपल फॉर्मूला लगाओ, इन दोनों पे स्टडी, इस पे ट्रेड, इन दोनों पे स्टडी, इस पे trade, that's it, this is trading. उसके बाद आपको देखना है valid entry setup. Setup is nothing but एक पैटर्न, ठीक है। आप हायर टाइम फ्रेम पे 1 आवर पे हो सकता है सिर्फ एक सिंगल इस तरह की कैंडल बने, कैंडल स्टिक्स पे वीडियो है ऊपर जाके देख लेना, सिंगल कैंडल बने, लेकिन वो 15 मिनट पे हो सकता है ये अपने में एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न बन रहा हो, ठीक है। तो ये क्या देखना आपको, एक वैलिड एंट्री सेटअप। सेटअप यानी कोई पैटर्न रहेगा या फिर कैंडल स्टिक हो सकती है, कैंडल स्टिक्स अगेन आप सीख लो जाके।
उसमें याद रखना कि कभी भी जल्दबाजी में एंटर मत करो कि नहीं यार शिट मेरे को लग रहा है यहाँ पे आ गया बाई करेंगे। नहीं नहीं, हमेशा इन तीनों चीज़ों के लिए वेट करो, ठीक है। और मल्टीपल थिंग्स होने दो, यानी कि आपके लेवल पे आने दो, पैटर्न बने, अच्छा स्ट्रॉन्ग पैटर्न बने, कंफर्मेशन दे, तब एंटर करो, उसमें आपके जीतने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये तो हमने एंट्री जरूर कर ली, अब एक बार घुस गए तो निकलना जरूरी है ना। उसके लिए आपको दो तरीके बताता हूं। पहला तरीका है, या तो आपने कुछ टारगेट डिसाइड कर रखा है, वो टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से आप टारगेट्स डिसाइड कर सकते हो। कैसे डिसाइड कर सकते हो? एक one is to one ratio हो गया, या फिर जो नेक्स्ट सप्लाई या डिमांड जोन आपको दिख रहा है, जो हमने जोन ड्रॉ करके रखा है कि नहीं यार, कभी-कभी ऐसा होगा ना कि मार्केट ऐसे बीच में रहेगा और आपने यहां पे ट्रेड ले लिया इस जगह पे, तो नेक्स्ट जोन क्या आपको दिख रहा है, ये वाला, ठीक है। तो आप क्या करोगे, यहां पे आपने बाई किया, यहां पे सेल कर दिया। एक है one is to one, one is to one यानी कि एक स्टॉप लॉस आप लगाओगे। इसके बाद स्टॉप लॉस के तरीके भी बता दूंगा, बट कॉमन सेंस लगाओ, अगर टारगेट ऐसे आप लगा रहे हो तो स्टॉप लॉस कैसे लगाओगे, इसका ठीक उल्टा, दैट्स इट, वही है कॉन्सेप्ट। या वन इज टू वन या नेक्स्ट जोन या आपके इन्वेस्टमेंट गोल्स, ठीक है। ये टारगेट आपने सेट कर दिया और एग्जिट तभी करना है, या तो टारगेट हो या फिर स्टॉप लॉस हो। और स्टॉप लॉस हम कैसे लगाएंगे, स्टॉप लॉस या तो आपके सपोर्ट रेजिस्टेंस एरियाज के ऊपर नीचे रहेगा या फिर मूविंग एवरेज के ऊपर नीचे रहेगा। मूविंग एवरेजेस आपको नहीं पता है, इग्नोर कर दो, कोई दिक्कत नहीं, बट सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर भी नीचे आप लगा सकते हो। मूविंग एवरेज सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, उस पर ऑलरेडी मैंने रिसेंटली वीडियो बनाई है, how to earn five hundred rupees every day वाली वीडियो, जाके देख लेना, यहाँ पे लिंक कर दूंगा। अभी स्टॉप लॉस इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आप तो अपना अकाउंट खाली नहीं करना चाहते हो ना। मान लो कि आपने कहीं इन्वेस्टमेंट भी कर लिया है, आप ये नहीं चाहोगे कि आपकी इन्वेस्टमेंट पूरी की पूरी खत्म हो जाए, आप यही चाहोगे ना कि आपका इन्वेस्टमेंट ग्रो होता रहे, ग्रो होता रहे। लेकिन आफ्टर सर्टन पॉइंट हमें ये रियलाइज कर लेना है कि मान लो मैंने एक बाई किया यहाँ पे, ठीक है, इस जगह पे बाई कर लिया मैंने, और मार्केट ये ऊपर जाने के बजाय यहाँ से डबल टॉप बना के पलट गया, तो कभी तो आपको कंफर्म होना चाहिए ना कि ये गलत है। तो that is called stop loss. हर बार हर चीज काम नहीं करती। रिमेंबर, आपने कोई न्यूज देखा, आपने कोई एनालिसिस की, हो सकता है वो गलत हो, कभी इन्वेस्टमेंट बैंकर्स गलत हो सकते हैं, कभी आप गलत हो सकते हो, लेकिन how do you know कि आप कब गलत हो? That is where you place a stop loss. वो है आपके सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल्स के ऊपर या नीचे, या फिर मूविंग एवरेजेस के ऊपर या नीचे। और ये इसलिए लगाना है ताकि आप अपना अकाउंट ब्लो ना कर दो, बिकॉज स्टॉक मार्केट में ट्रेड्स बहुत सारे आएंगे, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी आएंगी, लेकिन अगर आपका पैसा चला गया वो कभी वापस नहीं आने वाला, बिकॉज उसके लिए आपको दोबारा कमाना पड़ेगा। स्टॉक मार्केट से वापस नहीं कमा सकते आप, बाहर से कमा के लाना पड़ेगा, और बहुत वो दिक्कत हो जाता है, आपके साइकोलॉजी को खराब कर देता है, माइंडसेट खराब कर देता है, ठीक है। तो हमेशा रिस्क मैनेज करके चलिए। रिस्क को कैसे मैनेज करना है उस पर भी कंप्लीट वीडियो है चैनल पर, बता दूंगा आपको।
तो अभी हमने वन इज टू वन का बात किया, वो कैसे? अगर आपने स्टॉप लॉस फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एंटर किया है और आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे है, सो ये जो भी डिस्टेंस हुआ ना, ये वन रेशियो मान लो और इतना ही डिस्टेंस आप ऊपर का वन रेशियो मान लो, that will be your target. ये एक तरीका होता है स्टॉप लॉस और टारगेट्स डिसाइड करने का। अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं चार्ट पे ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। मान लो मैंने ये वाला ट्रेड लिया निफ्टी में, तो मैं क्या करूंगा, ये जितने भी साइज का है, ये कितना है, थर्टी सिक्स रुपीज का है, ठीक है, यहाँ पे थर्टी सिक्स आपको दिख रहा है, इतना मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। तो कुछ इस तरह रहेगा ये ट्रेड, ये कुछ इस तरह का ट्रेड है, जितना स्टॉप लॉस उतना टारगेट। और ये ट्रेड मैंने क्यों लिया है, बिकॉज सबसे पहले मैंने क्या देखा कि मार्केट किधर जा रहा है, ऊपर जा रहा है। ये कौन सा लेवल है, कौन सा लेवल है जहां पे पहले रेजिस्टेंस था, this is an old resistance level, वो भी देख लो। सी, ये एक प्रीवियस जोन हुआ करता था यहाँ पे, दिस वन, ये देखो क्लियरली काफी टाइम यहाँ मार्केट आया, सेम जोन सेम जगह पे कंसोलिडेट किया इसने, और वहां से जैसे ही निकला I took the trade, that is it. और कुछ तो देख, क्या पैटर्न देखा मैंने, उसको नॉर्मल चार्ट पे देखते हैं और खत्म। ये सेम चीज हमने निफ्टी में देख लिया। इसमें आप और एडवांस देखना तो कैंडल स्टिक्स की वीडियो देखो, वहां आप सीखोगे। और कुछ हम देखते हैं, तो निफ्टी देखा हमने, चलो गोल्ड देखते हैं। ये देखो गोल्ड है, गोल्ड में कैसे ट्रेड हम देखेंगे, इसका ट्रेंड क्या है। सबसे पहले यहाँ ऊपर है, इस तरह से ऊपर जा रहा है मार्केट, ठीक है, यहाँ पे ऊपर है, ये देखो कुछ ऐसे है, और ये प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल के पास है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस जगह पे बाई करेंगे, हम यहाँ कहीं अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे, ये जितना भी डिस्टेंस है उतने ऊपर का टारगेट, दैट इज इट. इस चीज को आप अपने इन्वेस्टमेंट गोल्स में यूज कर सकते हो। मान लो कि मैं एच डी एफ सी देख रहा हूँ, ठीक है, तो मैंने क्या बताया था, पहले हम इन्वेस्टमेंट करना तो वन मंथ देखेंगे, वन मंथ पे क्या कर रहा है, ये पुराने लाइन्स है मेरे को हटा देता हूँ। वन मंथ की चार्ट अगर आप देखोगे तो H D F C bank क्या कर रहा है, वन मंथ पे क्लियरली ऊपर है, चलो ठीक है। वन मंथ पे क्या लेवल्स दिख रहे हैं, एक ये लेवल है लोस, एक ये लेवल है, ठीक है, और एक ये हाई लेवल है, बस एच डी एफ सी यहाँ पे अटका हुआ है। चलो अब वन वीक पे आते हैं। वन वीक पे मेरे को क्या दिख रहा है, ये पुराना लेवल थोड़ा सा और नीट करके मैं यहाँ पे ले आऊँगा, लेवल के जगह पे मैं इसको जोन बना देता हूँ ताकि आप एग्जैक्ट सेम कॉन्सेप्ट यूज़ करो जो हमने अभी सीखा है। इसको लेवल नहीं जोन बना देता हूँ। लेवल या जोन आप इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हो, जैसे जैसे आप एडवांस होते जाओगे आपके लिए नॉर्मली वो एक लाइन बस मेरे को नीट दिखता है, अदरवाइज आपको इसको जोन ही बनाना है। जोन्स कैसे ड्रॉ करना है, सप्लाई डिमांड, वो यहाँ पे आप वीडियो देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा अगर यहाँ पे नहीं आई तो। तो ये एक जोन है, ये एक जोन है। अब मुझे आप सोच के बताओ दो सेकंड, मैं कहाँ पे बाई करने का देखूंगा नेक्स्ट इस चार्ट को देख के। डेली पे मुझे करना है ना, वन डे के चार्ट पे इन्वेस्ट करना है, मैं कहाँ पे देखूंगा, दिस, दिस एग्जैक्ट पॉइंट. जैसे ही मार्केट यहां आया चौदह सौ अस्सी पे नेक्स्ट वापस, मैं यहां पे एच डी एफ सी को बाई करने का देखूंगा। क्यों? Because this is a demand zone. खत्म, दैट इज इट. एच डी एफ सी हम ऐसे इन्वेस्ट करने का देख लेंगे, वन डे के चार्ट पे कभी भी वहां पे आया मैं बाई कर लूंगा उसको, डेली देखते रहूंगा, मुझे कोई टेंशन नहीं है अब, दैट्स इट.
This is it guys. ऐसे ही आपको price action को अच्छे से अप्लाई करते रहना है और कुछ नहीं। इसी की जगह एक और एक और कुछ देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल चलो यूरो यूएसडी देख लेते हैं। ये देखो यूरो यूएसडी सेम चीज हर जगह आपको price action बनती दिखेगी। सेम चीज, चलो बीटीसी देख लो, Crypto देख लो, ये देखो सेम चीज आपको बनता दिखेगा हर जगह, हमेशा price action हर जगह हमेशा काम करता है। देखो ये प्रीवियस जो रेजिस्टेंस एरिया था, मार्केट यहाँ से नीचे आया, देखो जब रेजिस्टेंस था यहाँ से नीचे आया, जो प्रीवियस डिमांड था फर्स्ट टाइम यहाँ से ऊपर गया। जब नेक्स्ट टाइम बीटीसी यहाँ जाएगा मैं बाई करने का इसको देखूंगा, जब नेक्स्ट टाइम ऊपर यहाँ आएगा मैं हो सकता है सेल करने का देखूं। That's it guys, this is it. यही इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग का पूरा खेल है। price action आप समझोगे क्या कर रहा है मार्केट, अभी कहाँ है, बीच में अटका हुआ है, तो अगर इसको ऊपर निकालेगा मैं बाई कर दूंगा, नीचे निकालेगा मैं सेल कर दूंगा, that's it. अब आपको क्या करना है अगला, आपको मैं तीन चीजें बताता हूं, तीनों चीजें आपने करनी है। सबसे पहले आपको ये पूरी वीडियो दोबारा देखनी है और जो जो कॉन्सेप्ट्स मैंने बताए हैं उसको अपने चार्ट्स पे प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो। उसको कैसे करना है, सेम चार्ट पे जाओ, पीछे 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 करके देखते रहो कि पैटर्न कैसे परफॉर्म किया। एक कॉन्सेप्ट देखो वीडियो से, उसको चार्ट पे देखो कि हाँ यार शिट ये तो ये एग्जैक्टली यही किया। एक कॉन्सेप्ट देखो, शिट ये तो एग्जैक्टली यही किया। सेकंड, उसके बाद मार्केट साइकोलॉजी के बारे में सीखना स्टार्ट करो। वो प्लेलिस्ट की लिंक में नीचे पिन कमेंट वगैरह मैं दे दूंगा आपको, सब कुछ आपको नेक्स्ट करना है। थर्ड चीज, Risk Management आपको सीखना है। मार्केट में ट्रेड या पैसा लगाने से पहले आपको रिस्क को मैनेज करना आना चाहिए। रिस्क मैनेज नहीं करोगे तो पैसा उड़ जाएगा। आप कितना भी कॉन्सेप्ट सीख लो, ये वीडियो से कॉन्सेप्ट सीखने में आपको हो सकता है मैक्सिमम दो हफ्ता, मैक्सिमम एक महीना लगे, एक महीना। उसके बाद आपकी रियल जंग शुरू होगी, जो कि है आपके माइंडसेट का, आपके साइकोलॉजी का, और आपके Risk Management के थ्रू ही आपकी साइकोलॉजी इंप्रूव हो सकती है। अगर आपने Risk Management इंप्रूव कर लिया, साइकोलॉजी, आपका माइंडसेट खुद ब खुद इंप्रूव होता जाएगा। मार्केट में आके ये मत एक्सपेक्ट करो कि आप करोड़पति अरबपति बनने वाले हो डायरेक्टली। आराम आराम से बनोगे, टाइम लगेगा, लेकिन बन जरूर सकते हो अगर आपने रूल्स के साथ और प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। गाइस, ये आपके लर्निंग का अंत नहीं बल्कि शुरुआत है। इधर से आपको काफ़ी आगे जाना है। जो कॉन्सेप्ट्स आपको आगे सीखना है उसको मैं डिस्क्रिप्शन में और पिन्ड कमेंट्स में डाल दूंगा। अगर आप सीरियस हो और सीखने के लिए, I would suggest कि आप कुछ पेड प्रोग्राम्स में ज़रूर इन्वेस्ट करें। आशा करता हूँ आपको बहुत मज़ा आया होगा सीखने में और आप आगे भी इसी तरह सीखते रहोगे। Thank you so much watching guys, I will see you next time.